जन्चंपक कारले काउटगाटन और कारेकरताओं का जन्ता का मिलावा इस मंच पे उपस्तित जिल्ला अत्यक्षेव प्रमोज सावंत नगर स्योग मरलीन डीसा जुबी रिनामदार एडवोकेट खान फरीद कुरेशी सुनिल तावडे उमेश यादो दीप कागडे जितेश वोरा मुकुल त्यागी कुनाल काटकर अब्दुल खान हमदा शेख ललिता बीस्त विरेंदर यादो जागरूती शुकला शब्दीर हुसेन दनेश्वर यादो मनिश मैता, फारूग अलातूर, दुलेराल, गुपता, डीपी, जैन, कमलेश जैस्वाल, सैलेश दुबे, जैठाकपूर, मनिश परमार, अंचल मिश्रा, बिरबल बिश्नोई, नागेंदर जैस्वाल, शिद्देश राणे और उपस्तित सभी, भाईयों, बहिनों और दोस्तों, सबसे पहले आप सभी लोगों को दिपावली की बहुत सारी शुक्ता, हिंदुस्तान, अपुरी दुनिया के अंदर ये एक में वो देश है, जो पांच दिन लगातार, एक ऐसा बड़ा तहवार मनाता है, जिसे सभी जाती धर्म के लोग एकटा हो करके उसे पांच दिन तक मानाते हैं, सरसोती की पूजा करते हैं, गनेज देव की पूजा करते हैं, और घर की सुक, शांती और धन्न और लक्षमी के लिए, प्राप्ती के लिए, आस, पडोस, महले, गाउ, परिसर के लिए, दीप जला करके, इसलिए उसे दिपावली कहते हैं, दीपो की लाइन, घरों के सामने, दुकानों के सामने, मकानों के सामने, दीप जलाना और इसलिए उसका नाम दिपावली पड़ा, इस देश के कही हिस्सों के अंदर, मरियादा पुर्शत्पम राम, 14 साल के बन्नौास के बाद लोटे, तो उसके लिए भी दिपावली मनाई जाती कहा जाता है कि वो इसी समय लोटे थे तो ऐसी परमपरा हैं इस देश की है और इसलिए आप और हम देखते हैं कि आप और हम सब एक दूसरों को लाडू खिलाते हैं ये बात अलग है कि उमेज भाईन अभी तक के हमको मिठाई का य कि मैंने बुला लगी चकलू और लाडू काई तुम भी ओठोड़ा गड़वड़ा हुए है या आफीस पर रखे तो मिठाई एक दूसरे को देखर कि नुआ करके ग्ले शिक्वें दोस्ती का हाथ पढ़ा करके ये कैसा बड़ा तैवार पुरी दुनिया में हिंदोस्तान क जिए सिफ संस्कूरूती में और उस संस्कूरूती के रख्वालदार मानने वाले आप और हम हिंदूस्तानी है चाहे कितना प्रहत्ना भाजबा कर ले आरेसेस कर ले पानी पे लाठी मारने से पानी अलग नहीं होता इस देश का जो गंगा जमना सरिसुती के ये जो माहौल है कुछ वक्त के लिए पानी भी प्रदूशित होता है मगर उससे फिर क्या होता है तबेत भिगरती है अब ही प्रमोज सावन बता रहे थे के पाट दिन तक पानी नहीं था तो पाइपलाइन फुड़ गई थी जो पाइपलाइन फुड़ गए तो उसमें गंदा पानी आ जाता है तो उसी तरह से इस देश के लोग तंतर में थोड़े जिनों के लिए पाइपलाइन फुड़ गई है उसमें गंदा पानी आ गया है और लोगों को अभी पीने के बाद पता लग क्या है कि भईया एक कें की कीमत नहीं बढ़ती जब डिजल की कीमत बढ़ती है तो हर चीज की कीमत बढ़ती है किसान को जितना डिजल लगता है पंप चलाने के लिए डिजल लगता है ट्रैक्टर के लिए डिजल लगता है ट्रैंस्पोट करने के लिए ट्रक लगती है लाजिस्टिक के लिए गाडि लगती है पेट्रोलियम लगता है और लगता है डिजल लगता है क्रूड लगता है तो जब पेट्रोलियम का प्रोड़क्त की कीमत बढ़ती है तब आपके और हमारे देश में आपके हमारे घर में आने वाले हर सामान की हर कीमत की कीमत बढ़ती है आज दो साल होने को आ गया है कोविट पूरी दुनिया में चल रहा है छे मैना पहले आज जो सोग करोड वैक्सिनेशन हुआ है यह अपनी पीड अपने हाथ से थपतपा रहे है कि पंद्प्रदान जी का जाकर के आज उनके कारेले में उनके ही प्रदेश के नाशनल प्रेसिडेंट के पंद्प्रदान जी के वज़े से सोग करोड लोगों को वैक्सिनेशन मिला सही बात है आज सोग करोड लोगों को मिला है मगर ये 100 करो 6 मेना पहला हो सकता था जो सेकेंड कोविड का जो मार चली इस साल में और लाखों लोगों को अपनी जाने कमानी बड़ी गंगा मैया के अंदर लाशों को बहाना पड़ा लोगों को कि जलाने के लिए लोग नहीं थे अंतिम संसकार करने के लिए लोग नहीं थे हजारों हजारों की तादात में आपने हमने गुजरात हो रायस्तान हो मारास्ट हो सब जगे संशान हो कवरस्तान हो बरियल ग्रॉण में हालात देखी कि बाप को कंदा देने के लिए बेटा नहीं जा पाया बेटी की अर्ती किसी दूसरे शहर में उड़ गई कोई गंगा में बहे के चला गया तो कोई कही दफन हो गया मगर इस देश के पंद प्रधान ने दुनिया का लीडर बनने के चक्कर में इस देश के करोड़ वैक्सिनेशन दुनिया में 90 देशों में बाढ़ दिया वो वैक्सिनेशन अगर सही वक्त पे हिंदुस्तान में लगा होता ताज पूरा 270 करोड़ लोगों को वैक्सिनेशन हो गया होता इस जून तक इस सरकार ने केंदर सरकार ने सिर्फ दो कंपनियों को वैक्सिनेशन बनाने की पर्मिशन दी जब सुप्रीम कोट ने इस केंदर सरकार को पूछा और लठाडा तब जाकर के इन्होंने बाकी अन्य साथ कंपनियों को पर्मिशन दी और इसलिए जाकर के वैक्सिनेशन का प्रोडेक्शन बढ़ा और अब जाकर के वो जुलाई से लेके अब नौमबर तक के सो करोड हुआ आप लोगों को विचार करने की बात है कि ये काम पिछले साल भी हो सकता था मगर नहीं किया आज सो करोड हो गया है तो खुद की पीट थपतपा रहे हो उन लोगों के बारे में क्या जिनके घर में मयते हो गई जिनके घर के लोग चल बसे आज उत्तव प्रदेश का चुनाव है तो रोज योगी महराज आपको टीव पे दिखते हैं आज रोज बोल रहे हैं कि हम इतने लाक रुपिये कोवीट से जिनकी प्राण के आउती गई है जिनके घर के सदेश से चल बसे हैं हम उनको इतने लाक रुपिया दे रहे हैं हम उनको राशन फ्री दे रहे हैं तो ये कोवीट के समय दो साल आप क्या सो रहे थे बगवान राम का मंदिर बन रहा है सुप्रीम कोड का जैज्ज्मेंट हुआ है पेटी में यह मैं नहीं कह रहा हूँ यह वीडियो टीवी बीबीसी सीन बीसी इंटरनाशनल मीडिया बता रहा है कि 3,000 करोर जमा किया गया और अब उसका भी राजकरण होगा, धुईकरण होगा कि दो साल तक के सारे मीडिया, राम मजजी का मंदिर का तर्शन आपको हमको कराएंगे और हिंदू और मुसल्मान के अंदर फिर से उस भावनाओं को जगाने का प्रयास करेंगे वो पिछला इतिहास बावरी मजजीद का दोराने का प्रयास करेंगे वो दिखाते जाएंगे और हिंदो मुसल्मान में पोलराइजेशन करने का काम करेंगे और आपको आपके जेब से पैसा और डाका जो दाला जा रहा है उसको भुलाने के लिए आपको इस तरफ ये रास्ता दिखाये जाएगा आप भूल लियाते हो कि 100 रुपे का पेट्रोल है एक हजार रुपे का गैस है ये वोही स्पृती रानी है आपी टीवी पे दिखती नहीं है ये वोही फाइनांस मिनिस्टर है अब मुझे आवाज निकलती नहीं है जब मनमोल सिंग जी को पेट्रोल डिजल का भाव जब दुनिया के बाजार में 100 डॉलर पर बैरल था 1500 डॉलर पर बैरल था तब हिंदुस्तान के सरकार, कॉंगरेस की सरकार, यूपे की सरकार 70 रुपे में पेट्रोल डिजल दे रहे थी तब यही बाजापा के नेता जो आज के इंद्र में मंत्री बंगे बैटे जिनका नामों निशान नहीं दिखता वो मंत्री है के नहीं ये भी पता नहीं लगता ये मन मौन सिंग जी को चूडियां पेश करते थे आपको यह याद रखना होगा वगर आपको यह सब बुलाने के लिए यह सारा तमाशा चलेगा फिर से चलेगा और फिर हो पोलराइजेशन के लिए इस राम जन्मभुमी के ओपर जो राम मंदिर बना जा रहा है जो आलिश्यान मंदिर बनने वाला है जो दुनिया के अंदर एक में और सब में बड़ा मंदिर बनेगा, बहुत अच्छा काम हो रहा है, मैंने उसकी शुरुवाती मेरे भाशन से इससे करी, कि इस देश की संस्क्रूती है दिवाली मनाना और दिवाली बनाने के अलग-अलग कारण होते हैं, और अलग-अलग हिस् है, मगर उसका उप्यों बीजेपी किस तरह से करने वाली है, तो आपको पेट्रोल डिजल का भाव बुला देगी, आपको फैजाबाद अभी कल पर सुभी कोई जाकर आया था, दुबेजी तो मुझे का रहा है, बहुत बढ़िया काम हो रहा है, क्या रस्ते बन रहा है, ब पाच हजार रुपया लिया हमसे, मुला फिर ये काम बढ़िया नहीं हो रहा है, कि तुम्हारे जेप में डाका दाला जा रहा है, तीस डॉलार, चालीस डॉलार पेट्रोल का भाव, क्रूड ओयल का भाव पुरी दुनिया में है, और तुम्हारे जेप में से 10 लाक करोर आपके हमारे घर में अगर कोई समस्या होती है, तो हम दोगे fix deposit रखते हैं, insurance रखते हैं, देश के अंदर, resolve bank के अंदर उस तरह का पैसा रखा जाता है, वो पैसा लूट लिया गया, निकाल लिया गया, इस्तेमाल कर लिया गया, Air India बेज दी गई, गैस की mils बेज दी गई है, rigs बेज दी गई है, आपके उतना प्रदेश की सारी railway बेज दी गई गई है, आपको station पे जाने के लिए अभी ticket का कितना पैसा लगता है, पचास रुपए, पहले कितना लगता था, पाच रुपए, लूटा जा रहा है, मगर लोगों को दिशाभूल करने के लिए फिर वो जातिवाद, धर्मवाद, भाषावाद, इसके उपर आपको दिखाये जाएगा, क्योंकि टीवी चैनल, मीडिया, तो सारी एक तरफा बाते करती है, क्योंकि अगर नहीं करेगी तो उनका चैनल बंद हो जाएगा, उनके रिपोर्टर और उनके ओनर लोगों पे CBI की इनका उरी बैठा दी जाएगी, तो मुल्क जो है, देश जो है, आप में से सारे पड़े लिखे लोग है, जिस-जिस मुल्कों के अंदर, देशों के अंदर, हुकुमशाई चलती है, टिक्टेटर्शिप चलती है, रिजम चला है, अगर आप इतियास पड़ोगे 50-100 साल का, तो इस्टन यूरोप में आपको दिखेगा, मुस्लिम कंट्रीज में आपको दिखेगा, बहुत सारी कंट्रीज में आपको दिखेगा, कि जहाँ पे कम्यूनिस्ट का रिजम चला, जैसे भी नॉर्थ कोरिया में चल रहा है, चाइना भी नाम के लिए डेमोकरसी है, बाकि कम्यूनिस्ट टिक्केटरशिब है, रशिया बले आज देमोकरसी कहती है, मगर डिक्केटरशिब जैसा ही कम्यूनिस्ट का, तो उसी तरह से हिंदुस्तान में चल रहा है, कि मैं बोलू वो काहिदा, मैं जो कहुँ, वो सही, और लोगों ने सिर्फ मेरी वावा करना और जब ये माहुल जब देश में बनता है तब लोग जिने हम लोग कहते हैं इनको नाम दिया गाया भक्त वो भक्त लोगों के आखों के सामने परदा गिर जाता है और वो विक्ती पूजा करने लग जाते है तो आदर्निय पंद प्र करके अउतार तक के पहुँच गए बाहदयवा के अउतार तक के पहुँच गए जब जब election होता है तब आप देखिये क्या करते हैं दर्शन करने करें कहां पहुचेंगे कोन से गुफा में जाके बैठेंगे election महरास्ट्रा में होगा तो करनाटागा में जाकर करके राउन जन्मों घुमी पे और भाशन करेंगे एलेक्शन करनाटागा में होगा तो उसी दिन शाम को जाके बैंगलोर में बाशन करेंगे मतलब कोई मौका क्योंकि एलेक्शन कमिशन बोलता ठीक है मेरा भाइंदर में एलेक्शन है तो यहां बात नहीं कर सकते हैं, धहिसर में कर सकते हो, तो धहिसर में जाके करेंगे और TV आले पुरी हिंदुस्तान में दिखाएंगे. तो यह हालात इस देश का है, आज तीन चार राजियों में बाय एलेक्शन हुए, जब वहां पर एलेक्शन हारा गया, तब जाकर के 10 रुपया कम किया गया, और लोग बड़ा खुश हो गया, अरे भाई 10 रुपया कम हो गया, अरे तुम से 50 रुपया जादा लिया जा रहा है उसकी बात करो, तुमारे गैस का सवा 200 रुपया बढ़ा दिया है, उसकी बात करो, ऐसे भी अंदभक्त लोग है, जब signature campaign लोग हमारे कर रहे थे पार्टी के, तो बोलता है 200 रुपया हो जा रहे है तो तो भी हम मोधी मोधी बोलेंगे, और रहे तिरे पाँ स्कूटर तो भ जा रहा है, गाड़ी में जा रहा है, बढ़ने दो भाव, यह पईदा चलना चाहिए, तो ऐसे लोगों की मन की भावना होती है एक दूसे के परती, उसके चक्कर में देश को जलाने का और देश के आवाम को बरबादी में के मुँ में ढखेलने का काम, ऐसे लोग करते हैं, जो अपने आपको भक्त कहते हैं, आप जैसे ही कुछ लिखना चालू करोगे, तो वो गालिया देना शुरू करेंगे, आप सोच भी नहीं सकते कि कित्ते हजार करोड रुपया भाज़ापा RSS, इस सोशल मीडिया पर करती है, आप सब लोगों ने देखा, कि इस कोवीड के इसमें भी किस तरह से polarization किया, एक मिसाल मैं देता हूँ और मेरा बाशन खितम करता हूँ, आप लोग सब उस बात की गवाद होगे, कि आप सब के, यह majority मेरे हिंदू भाइबट है, आप सब को यह लगता है, कि मुसल्मान community vaccination नहीं लेती है, लगता है यह नहीं लगता है, लुदी, अरेबिया हो, दुबई हो, जाइक इसका नाम लो, सबने vaccination किया, हिंदुस्तान के अंदर कोई मौलाना ने यह नहीं बोला कि vaccination मत लगा, मगत BJP के social media ने ऐसे वीडियो चला है, मुसलिम community के बीच में, और हिंदू community के बीच में, कि vaccination लगाने से माद में मर जाएगा और क्या-क्या बीमारी हो जाएगी, तो इसका भी इस्तेमाल इनों ने किया, vaccination और COVID के जमाने में, कि किस तरह से हम हिंदू मुसलिम डिवाइट करें या polarization करें, यह हर चीज में, आप खाने की बात करोगे, तो बोलेगे, यह बीफ खाता है, यह चिकन खाता है, यह फिश खा हर चीज में पोल हो रही है, मगर पेट्रोल डिजल के भाव ने इनकी नी नुडा के रखी है, क्योंकि इनके पास इस देश को किस तरह से चलाना चाहिए, उसकी तरकी भी इनके पास नहीं है, और इसलिए RBI का पैसा निकालो, पेट्रोल डिजल का भाव मड़ाओ, उसमें लगाओ, और उसमें से पैसे लेकर के देश को चलाओ, आपके अकाउंट में, गाउ में दूबे जी एलेक्शन होता है, तो आपके अकाउंट में 6,000 रुपे आजाता है, आपके अकाउंट में इंदरा गांदी, राजी गांदी, संजय गांदी, जितनी योजनावों थी, अपना नाम बदल दिया है, उसके 5500 रुपे आपके अकाउंट में आजाते हैं, एक एक घर में 5,000-10,000 रुपे बैंक अकाउंट में जमा हो जाता है, आदमी खुश, कि मोदी जी का पैसा आ गया, बोलते हैं न आप लोग ऐसे ही, आप लोग ऐसे ही ही बोलते हो, अरे अब मोदी जी का पैसा आ गया भई अपने अकाउंट में, यह अब अगर आपको समझ में नहीं आता है कि तुमारा 20 लाक कोरोड तुमारे जेव का पैसा नूटा है, इस देश की धन संपत्यों को बेचा है, जो पंडित महरू ने इंद्रा गादी ने इस देश के अंदर खड़ किया, उन इंडस्रीज को बेचा है, वो ओल रिंग्स को बेचा है, वो कारखानों को बेचा है, और तुमारे पास से रोज का पेट्रोल डीजल के उसमें टैक्स लगा के, तुमारा पैसा ले करके, तुमको एलेक्शन के टाइम में पाँच जार ता से जार रुपय तुमार कि उसमें बोल रहा हूं, क्यों कहीं लोगों को तो वो जटका लग गया, क्या अरे अभी मुझे अगर 15 लाग बेरे एकांट पे आरो और मैं कोवीट से मर गया तो, वो कोवीट में जटके से मर गया का, उससे हाट अड़ेक हो गया उसको, ता इसे कही आश्वासन और लगी थी, 14 में लगी थी, और मुक्यमंतरी देवंदर फट्नवीशनी ने कहा था, और उस्ताइन के आमदार और महापॉर नगर से उपने कहा था, 2019 में हम मेट्रो चालू कर देंगे, तो मैंने ये कहा था, 2019 तक अगर मेट्रो इनों चालू कर दिया, तो मैं राजनीती है, वाइसलाइन को करना है, कि मेट्रो चालू हुआ, कि खाली मीटर डाउन हुआ, इसने बता है, एनम्टी टैक्स, मेट्रो चालू हने का मतलब वो था, तुम लोगोंने गलप समझा पबलिक ने, कि गाड़ी में बटने को मिलेगा, तो इस शेहर के अंदर भी उसी तरह से चुटे आश्वासन, टैक्स के बारे में आपको बता है, आज रात में घर में जाकर के अगर टैक्स की रिसीट आपके पास आई है, तो जरूर जाके देखिएगा, अगर आपका 700 रुपया था, तो वो सीधा 1500 हो गया है, 2000 रुपया हो गया है, उसका कॉंट्रेक्स ने लिय आई के 300 भुटका है, उस पर टैक्स कितना लगाने का, तुम्हारी बिल्डिंग 25 साल पुरानी है, 30 साल पुरानी है, और उसको टैक्स आज का लगा जा रहा है, आपको पानी तो दिया नहीं, आपका सॉलिड वेस्ट मैनेजमेंट का प्रकल पर चार बनके रेडी हो गये, जो हम लोग ने बनाया था, उसको आज तक ये चालू तो नहीं कर पाए, बगर टैक्स आपके उपर भीज़ दिया है, ऐसी कहीं चीज़े हैं, वापस आपके सामने प्रचार होगा, भाशन होगा, होडिंग लगेगी, यूटूब चलेगा, सोशेल मीडिया के उपर चलेग और तुमारे एकाउंट में बरोपर एलेक्शन के टाइम में कितने पैसे आते हैं, और रात में आपको एन्वलप कैसे आते हैं, इस हिलाके में रात में एन्वलप बहुत बढ़ते हैं, क्यों दूबे जी, अरे बताओ बई, आपने बताया नहीं भाशन में, कि दूबे जी के चुनाओ में मैं घुमरा था जेशल पार्क में, तो हमको पुलिस को बुलवाया हमने, या कैविन रोड पर बुलवाया, पान पान सो रुपया, एक हजार रुपय के एन्वलप बटे जा रहे थे घरों के अंदर, तो यही मुन्सक्वाल्टी में भी हो रहा है, तुमारे तो यह प्रस्टचार जो केंदर की सरकार कर रही है, वही राचे की सरकार अपना यह मिरा महिंदर की सरकार कर रही है, और यह चीजों से आपको लड़ना है, आपको हमारे लिए नहीं लड़ना है, आपको अपने लिए लड़ना है, अगर आप चाते हो, कि आप जिस मकान मे 200-400 के बकान में रहते हो और उसके ओपर Tax-े-śnieam का न्याय आपगा यह रोगना है आप जाते हो कि है आपके पानी आपको मिले खाली होडिंग में जो दिक रहा था वह अगर आप चाते हो वगर आप चाते हो कि आपका शहर अच्छे शेहरों में नाम गिना जाए ना कि ऐसा गिना जाए कि यहां के आमदार का फला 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 किस्सा कहनी आपको सुनने मिले आज आप पूरे हिंदुस्तान में कही जाओ तो ऐसा लोग बोलता रहे हुआ आपके उधर का एक आमदार था उसका बहुत वीडियो चलाता इसा सब यसी बाते सुनने मिलती है ना तो आपको खुशी होती है कि दुख होता है कि आप जिस शहर में रहते हो उसके लोग प्रतिनीदी की बारे में इस तरह से बात होती है हमने राजनीती छोड़ दिया पापस एलेक्स नाया तो फिर राजनीती में आ गए मैंने शहर में बहुत काम किया कोवीड में कोवीड में किसने काम किया इस शहर में देखा हमने हजारों लाखों लोगों को मदद की यह जेस्वाल बैठे हैं उमेश बैठे हैं यह बहिंदर इस्ट के अंदर हो कहीं भी हो सब जी की मदद की मगर कहीं टीवी में वीडियो में हम लोगों ने दिखाया नहीं यह भाई साथ तो घर से नहीं निकले थे क्या मूँ लेकर के निकलते थे और कोई लोग प्रतिनी दी थे जहां बस जाती थी ट्रेन जाती थी वहां खड़े रहे के फोटू निकलते थे हम लोग ने किसी ने फोटू नहीं निकाला रात रात पर खड़े रहे करके उस काशिमीरा के नाके पर आदमी चाहे मुंबई का आ रहा हो के ठाने का आ रहा हो इन्सान इन्सान है और मुसीबत में परिशानी में हरें की मदद करना यह हमारा कर्तव यह हमारा काम है वो देखते हम लोग ने काम किया हजारो हजारो लोगों परिवारों को मदद की चाहे खून की जरौत हो दवाईयों की जरौत हो चीस चीस की जरौत हो वो चीज़ पूरा करने के प्रयास किया वो इंसानियत का फर्स था वो काम बता करके हम आपसे वोट मांगने नहीं आले हैं हम वोट मांगने वाले हैं आपसे आपकी परिस्तिकियों को आपके नजरों के सामने दिखा करके जो आपके खीसे की हालत है, जेप की हालत है, जो आपके घर की रोजी रोटी की हालत है वो आपको सोच विचार करना है, आप सब लोग यहाँ पर आए आज परमार जी और अन्या हमारे साथ में जुड़े हैं अंचल मिश्रा जी इनका हम पार्टी में प्रवेश और हर्दिक इनका स्वागत करते हैं नहीं ते तुम्ही मादा भाशन अंदर बूलूंगे सगड़ा नहीं और बहुत सारे लोग इनके साथ में और अनकों एक नजर से देखती है उसको भी एक नजर से देखती है आप जब लोगों की सिवा करने निकलो तो इस बात को ज़रूर याद रखेगा कि आपकी नजर सब में पहले सबसे जो गरीब आदमी है उसके उपर पढ़नी चाहिए यह मैं नहीं कहता हूँ इस बीड के अंदर का जो आखरी आतमी है जिसके तन पर कपड़ा नहीं है उसके तन पर कपड़ा होना चाहिए इसलिए मुझे लोग तन पर चाहिए आज यह देश का दुरभाकिय है कि जिस गांदी की हक्तिया जिन लोगों ने करी आज वो गांदी का नाम लेकर के राज्टर नहीं है जिस सरदार पटेल ने RSSS के उपर बैंड लगाया उस सरदार पटेल की पूजा इनको करनी पड़ रही 3000 करोड रुपे की मुर्थी इनको बिटानी पड़ रही है क्योंकि इनके पास कोई ऐसा नेता नहीं जिसकी यह आरती उतार सके यह बता सके कि इस देश पर इसका कॉंट्रिबुशन यह है सारा कॉंट्रिबुशन इस देश में अगर किसी ने किया तो कॉंग्रेस के नेताओं ने किया आप चाहे महात्मा गांधी से शुरू करो या इनी बैसंट से शुरू करो चाहे वो इंद्रा गांधी तकाओ चाहे सुनिया गांधी तकाओ इनके पास कोई ऐसा वेक्ति मत्वा नहीं यह अपने आपको चाहे कितना भी बड़ा बना ले ये कितने भी डिक्टेटरिशिप कर ले मगर उपर वाले की लाठी में आवाज नहीं होती जैसा मैंने कहा ना कि पानी पे लाठी मारने से पानी अलग नहीं होता उसी तरह भगवान की लाठी में आवाज नहीं होती जो गरीब और मजदूर पेशा लोगों ने इस COVID के परिशानी में आज भी जो परिशानी उठा रहे हैं, बेरोजगारी उठा रहे हैं, यह उसकी जो आत्मा बदवाय दे रही है और तकलीफ जेल रही है, उसका फल इनको भोगना पड़ेगा, अब बहुत जल भोगना पड़ प्राइब है।